नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आप सभी का पसंदीदा चैनल Mahayog TV पर। प्रिय मित्रों, आप सभी को हम बता दें कि इस बार Raksha Bandhan का त्योहार बेहद ही खास होने जा रहा है, इसलिए आप सभी को Raksha Bandhan की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, Raksha Bandhan का त्योहार हर वर्ष श्रावण महीने की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। शास्त्रों में ऐसा वर्णन है कि Raksha Bandhan त्योहार भद्रा काल में भूल कर भी नहीं बनना चाहिए। भद्रा काल में रक्षा सूत्र यानी कि राखी बांधना बेहद ही अशुभ माना जाता है। शास्त्रों में कहा गया है कि भद्रा का त्याग करके ही Raksha Bandhan का त्योहार मनाना चाहिए। बहनों को अपने भाई की कलाई पर राखी बांधने के लिए इस साल भी काफी लंबा इंतजार करना पड़ेगा। Raksha Bandhan का पर्व इस बार बेहद ही खास होने वाला है। पंचांग के अनुसार इस साल भी Raksha Bandhan के दिन कई घंटों तक भद्रा का साया रहेगा और बहनें उसके बाद ही अपने भाई के साथ यह त्योहार मना पाएंगी। आइए जानते हैं Raksha Bandhan कब मनाया जाएगा और भद्रा काल कब से कब तक रहेगा। इस बार Raksha Bandhan इस साल 19 अगस्त को मनाया जाएगा और हर साल की तरह इस साल भी भद्रा इस त्योहार में बाधा डाल रही है। Raksha Bandhan के इस पर्व पर इस साल भी भद्रा का साया रहेगा और बहनें कई घंटों तक अपने भाई को राखी नहीं बांध पाएंगी। बहनें पूरे एक साल के इंतजार के बाद अपने भाई की कलाई पर राखी बांधकर उनकी दीर्घायु की प्रार्थना करता है और भाई भी उनकी रक्षा करने का वचन देते हैं। Mahayog TV चैनल के माध्यम से हम आपको सभी जानकारी बताएंगे जो आपको Raksha Bandhan पर जानना बेहद ही जरूरी और खास है। भाई बहन के पवित्र रिश्ते को संजो कर रखने वाला यह त्योहार सावन मास के आखिरी दिन यानी कि सावन की पूर्णिमा को मनाया जाता है। इस साल श्रावण मास की पूर्णिमा 19 अगस्त को है। इस साल Raksha Bandhan के दिन सावन के आखिरी सोमवार का भी शुभ योग बना है। आइए आपको बताते हैं कि Raksha Bandhan की तिथि कब से कब तक रहेगी और भद्रा का साया कितने घंटे रहेगा। Raksha Bandhan की तिथि कब से कब तक। Raksha Bandhan की चर्चा होते ही सबके दिमाग में भद्रा काल की चिंता सबसे पहले आती है। Raksha Bandhan श्रावण पूर्णिमा को मनाया जाता है और श्रावण पूर्णिमा इस बार 19 अगस्त को सुबह दो बजकर पांच मिनट से शुरू होकर रात को ग्यारह बजकर छप्पन मिनट पर समाप्त होगी। इसलिए उदया तिथि को मानते हुए Raksha Bandhan का पर्व 19 अगस्त को पूरे देश में धूमधाम से मनाया जाएगा। माताएं एवं बहनों, आपसे हम एक छोटा सा अनुरोध करना चाहेंगे कि आप वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दें और Mahayog TV चैनल की इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा हर एक माता बहन तक शेयर करें, जिससे कि इतनी ज्ञानवर्धक जानकारी भारत के हर कोने में पहुंचे और सभी को इतनी ज्ञानवर्धक जानकारी प्राप्त हो सके। इसलिए Mahayog TV चैनल आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करता है और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव जरूर लिखें।
माताएं बहनों, इस बार हम आपको बता दें कि Raksha Bandhan पर भद्रा कब से कब तक रहेगी। Raksha Bandhan के दिन इस साल भद्रा काल सुबह पांच बजकर पैंतीस मिनट से दोपहर एक बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। हालांकि ज्योतिषियों का मानना है कि इस साल भद्रा का वास पाताल लोक में होगा, इसलिए यह बहुत अशुभ नहीं मानी जाएगी। ज्योतिषीय मान्यताओं के अनुसार जब भद्रा का वास पाताल या फिर स्वर्ग लोक में होता है तो यह धरती वासियों को अधिक नुकसान नहीं पहुंचाती है। हालांकि भाई बहनों को सलाह है कि भद्रा काल बीत जाने के बाद ही Raksha Bandhan का पर्व मनाना उत्तम होगा। Raksha Bandhan पर राखी बांधने का सबसे शुभ मुहूर्त। Raksha Bandhan पर भाइयों की कलाई पर राखी बांधने के लिए सबसे शुभ मुहूर्त दोपहर में एक बजकर बत्तीस मिनट से लेकर रात को नौ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। यानी कि बहनों को कुल सात घंटे अट्ठाईस मिनट का समय राखी बांधने के लिए मिलेगा। Raksha Bandhan पर इस साल सर्वार्थ सिद्धि योग, शोभन योग और रवि योग का भी शुभ संयोग बना है। इस शुभ में राखी बांधने से भाई बहन के रिश्ते में प्यार बढ़ता है और साथ ही दोनों के घर में सुख समृद्धि आती है। बताएं बहनों, आपसे अनुरोध है कि वीडियो को बीच में छोड़कर ना जाए, बल्कि यह भी आपको जाना बेहद जरूरी है। माता एवं बहनों, आप में Mahayog TV चैनल की वीडियो को अभी तक लाइक न किया हो तो लाइक जरूर ही कर दीजिए कि राखी बांधने की जो पूजा विधि होती है उसको आपको किस तरह से करनी है, किस तरह से सभी नियमों का पालन करते हुए आपको राखी बांधना है। इसलिए यह जानना भी आपके लिए बेहद ही खास और जरूरी है। चलिए हम आपको बता देते हैं, Raksha Bandhan के दिन बहन अपने भाई की सुरक्षा और दीर्घायु की कामना करती हैं। पूजा के लिए वे एक सुंदर राखी, तिलक, अक्षत, चावल, रोली, दीपक और मिठाई आदि की तैयारियां करती हैं। तिलक और राखी। फिर बहन अपने भाई की भलाई की कामना करते हुए उनके माथे पर तिलक लगाती हैं और फिर उन्हें राखी बांधती हैं। राखी का यह धागा न केवल एक सुंदर बनावट का होता है, बल्कि यह बहन की प्रेम और स्नेह भावना का प्रतीक भी होता है, जिसके द्वारा वह अपने भाई से हमेशा उसकी रक्षा करने का वचन मांगती है। आरती और प्रार्थना। राखी बंधन के बाद बहन अपने भाई की लंबी आयु और सुख समृद्धि की प्रार्थना करती है। इसके बाद वे एक दीपक जलाती हैं और आरती करती हैं भाई का शगुन। इसके बाद भाई अपनी बहन को धन्यवाद देते हैं और उन्हें आशीर्वाद देते हैं। वे उन्हें उपहार देते हैं, जैसे कि सोने या चांदी के आभूषण, पैसे या किसी अन्य उपहार के रूप में। पूजा के बाद परिवार का एक साझा भोजन होता है, जिसमें सभी परिवारजन एक साथ बैठकर आनंदित माहौल में भोजन का आनंद लेते हैं। हर एक बहन को इन बातों का अवश्य ही ध्यान रखना चाहिए।
हर एक माता होती है जो बहाने होती हैं, वह अपने भाइयों को राखी बांधते समय इन बातों का अवश्य ही ध्यान रखें, क्योंकि अगर आप इन बातों का ध्यान नहीं रखती हैं तो आपको पर की बांधने का कोई फल नहीं मिलने वाला। यानी कि आपका भाई को अपने राखी तो बांधी है पर उसका कोई भी फल आपके भाई को प्राप्त नहीं होगा। इसलिए राखी बांधते समय इन बातों का बखूबी हर बहन को ज्ञान होना चाहिए। चलिए हम आपको यह भी बता देते हैं कि वह कौन सी बातें हैं जो आपके लिए जानना बेहद ही खास और जरूरी है। चलिए हम बारी-बारी से सभी बातों को आपको बता देते हैं। एक, Raksha Bandhan के दिन सर्वप्रथम राखी भगवान श्री गणेश, शिव जी, हनुमान जी तथा कृष्ण जी को बांधना शुभ होता है, अतः इन्हें राखी बांधना न भूलें। दो, Raksha Bandhan के दिन राखी बांधते समय शुभ मुहूर्त का ध्यान रखें। राहुकाल या भद्राकाल में भूलकर भी भाई को राखी न बांधें। तीन, काले धागे की टूटी फूटी या खंडित राखी अपने भाई को न बांधें। ऐसी राखी बांधने से अशुभ फल मिलता है, ऐसी मान्यता है। चार, प्लास्टिक तथा अशुद्ध चीजों से बनी एवं अशुभ चिन्हों वाली तथा भगवान की फोटोयुक्त राखी भूलकर भी न बांधें। पांच, भैया को राखी बांधते समय सिर ढंकना न भूलें। ध्यान रहे कि भाई और बहन दोनों का सिर ढंका हुआ हो। सिक्स, राखी बांधने वक्त राखी का मंत्र बोलना न भूले। मंत्र: येन बद्धो बलिराजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वाम प्रतिबद्धनामि रक्षे माचल माचलः। माता एवं बहनों, आपको यह मंत्र एक बार में समझ में नहीं आया हो तो दोबारा से हम आपको एक बार मंत्र और बता देते हैं, क्योंकि या आपको या आपके भाई को इस मंत्र का दोनों में से कोई एक ना एक इस मंत्र का उच्चारण जरूर ही करे। इस माता लक्ष्मी प्रसन्न हो जाते हैं और आपके घर में धन दौलत की कोई कमी नहीं होती। इसलिए आप इस मंत्र का जाप अवश्य ही करें, आपको लाभ ही लाभ होगा। चलिए आपको हम मंत्र एक बार और बता देते हैं। मंत्र: येन बद्धो बलिराजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वाम प्रतिबद्धनामि रक्षे माचल माचलः। इस प्रकार से इस मंत्र का आपको जब कर लेना है। माता एवं बहनों, हर एक बहन को इन चीजों का अवश्य ही पालन करना चाहिए और इस मंत्र का जाप अवश्य ही करना चाहिए। आपको Mahayog TV चैनल यकीन दिलाता है कि आपकी हर एक मनोकामना इच्छा पूरी हो जाती है। अगर आप सच्चे हृदय से इस मंत्र का जाप करते हैं तो माता लक्ष्मी का आपको विशेष आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। सात, अपने भाई को राखी बांधने के पूर्व तिलक करते समय रोली या चंदन लें, सिंदूर से तिलक ना करें, अक्षत खंडित न हो इसका भी ध्यान रखें। हर एक माता बहन को इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि जो आप अपने भाई के लिए खाली तैयार करते हैं उसमें सिंदूर रख लेते हैं, कई ऐसी माताएं बहनें होती हैं जो अपने भाई के जब तलक करते हैं तो बहुत सी माताएं बहनें अपने थाली में सिंदूर रख लेती हैं, पर ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि ऐसा आपको नहीं करना है। बल्कि होली आप अपने भाई के तलाक करने के लिए रस ले सकते हैं, पर आपको या फिर आप चंदन ले सकते हैं, पर चुप मांग में भरने वाला सिंदूर होता है उसका उपयोग आपको भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह सिंदूर होता है चुप जो कि अपने पति के लिए अपने माथे पर हर एक माता बहन लगती है। इसलिए सिंदूर का उपयोग सिर्फ सिंदूर यानी कि अपने माथे पर मांग भरने के लिए होता है। इसका उपयोग आपको अपने भाई के माथे पर जो आप टीका लगाते हैं उसके लिए ना करें, यह बहुत ही अशुभ माना जाता है। साथ में हम आपको बता दें कि आप अपने भाई के लिए चुपचाप लेते हैं, यानी कि जब आप अपने भाई के तिलक करती हैं तब चावलों का प्रयोग अवश्य ही करती हैं, तो उन चावलों को यह जरूर देख ले कि चावल टूटे हुए ना हो, क्योंकि टूटे हुए चावलों का कभी भी पूजा में प्रयोग नहीं किया जाता और ना ही अपने भाई की कलाई पर राखी बांधते समय उन चावलों का यानी कि टूटे हुए चावल नहीं होने चाहिए, क्योंकि इन चावलों को खंडित माना जाता है और ऐसे चावलों का उपयोग भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह बहुत ही अशुभ माने जाते हैं। और हर एक माता बहन को इस बात का ज्ञान होना बेहद की जरूरी और खास है। 8 राखी बांधने वक्त भाई को मुख दक्षिण में ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखें। हर एक माता बहन को इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि दक्षिण नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह शास्त्रों में गलत माना गया है। और हमारा जो हिंदू शास्त्र है उसमें बताया गया है कि राखी बांधते समय दक्षिण दिशा की ओर राखी नहीं बांधना चाहिए, क्योंकि यह बहुत ही अशोक माना जाता है। जो माता बहन इस कार्य को कोई भी माता बहन आवश्यक ही ना करें, यानी कि दक्षिण दिशा की ओर मुख करके अपने भाई की कलाई पर रखी नाबाद है, बल्कि आप किसी भी दिशा में अपने भाई को कलाई बंद कलाई पर रखी अवश्य ही बन सकती हैं, पर आप दक्षिण दिशा में अपने भाई का मुख करके रखी कभी ना बढ़े, क्योंकि यह अशुभता का बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। इसलिए आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, यानी कि दक्षिण दिशा की ओर मुख करके आपको अपने भाई की कलाई पर राखी नहीं बांधनी चाहिए। माताएं एवं बहनों, अभी तक आपने कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ना लिखा हो तो जरूर ही लिख दीजिए। हम आपके कमेंट को मैं Mahayog TV के ओनर अवश्य ही देखते हैं, इसलिए आप कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर से लिख दीजिए। माताएं एवं पहलू कुछ और भी गलतियां हैं जो आपको नहीं करना चाहिए, हम आपको वह भी बता देते हैं।
नौ भाई की आरती करते समय टूटा फूटा दीपक न लें। बहन के आरती करने के पश्चात भाई थाली में दक्षिणा दिए बगैर अपनी जगह से न उठे। ऐसा हर एक बहन को याद होना चाहिए कि वह टूटे फूटे दीपक से अपने भाई की जो आरती उतारते हैं, ऐसा उनको नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह आपकी भाई के लिए बहुत ही अशोक माना जाता है। इसलिए इस बात का आप सभी को विशेष ध्यान रखना है। और जो भी हमने आपको गलतियां बताई हैं, उन गलतियों को एक भी बहन को इन गलतियों को नहीं करना है, नहीं तो आपकी बाइक पर यह बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। माताएं एवं बहनों, आप सभी को हम एक और बहुत बड़ी गलती है जो कि हर एक माता बहन इस गलती को कर देती हैं। आपको हम बताना चाहेंगे कि इस गलती को तो आप भूल कर भी ना करें। टेन, राखी बंधवाने के पश्चात भाई अपनी बहन के पैर अवश्य छुएं। यदि भाई बड़ा है और बहन छोटी तो बहन को भाई के पैर छूना उचित रहता है, ऐसा करनी थी। सभी देवी देवताओं की कृपा आप पर होती है। माताएं बहनों, आप सभी को हम बताना चाहेंगे कि अगर आपने Raksha Bandhan पर आपकी भाई की कलाई में राखी बांधी है तो आपको इस कथा को अवश्य ही सुनना चाहिए, क्योंकि जो बहन Raksha Bandhan पर अपने भाई को राखी बांधती है उसे बहन को इस कथा को जरूर ही सुनना चाहिए। यह कथा उनकी Raksha Bandhan के प्रेम को बहुत ही ज्यादा बढ़ा देती है और घनिष्ठ बना देती है। और Raksha Bandhan का पर्व क्यों मनाया जाता है, यह भी ज्ञानवर्धक बात पता लग जाती है। इसलिए आप इस कथा को अवश्य ही पूरा सुने। चलिए जान लेते हैं माता लक्ष्मी की कहानी। विष्णु पुराण के अनुसार भगवान विष्णु ने अपने भक्त बलि की परीक्षा लेने के लिए एक ब्राह्मण का रूप धारण किया और उनके यज्ञ पर पहुंचकर दान में 3 पक्ष भूमि मांगी। बलि ने मांग स्वीकार की तो प्रभु ने एक पग में आसमान नापा तो दूसरे पद में पूरी जमीन नाप डाली। बाली समझ गए कि प्रभु उनकी परीक्षा ले रहे हैं, इसलिए बाली ने प्रभु का तीसरा पग अपने सिर पर रख लिया और उनसे विनती कि मुझे स्वीकार कर मेरे साथ रहें। भगवान विष्णु को बाली की बात माननी पड़ी। ऐसे में भगवान विष्णु के न लौटने पर माता लक्ष्मी परेशान हो गई। उन्होंने गरीब महिला का रूप धारण किया और राजा बलि के पास पहुंच गई और उन्हें राखी बांधी। राजा बलि ने माता से मनचाहा उपहार मांगने को कहा, जिसके बदले में माता लक्ष्मी ने अपने पति भगवान श्री हरि विष्णु के वापस लौटने की मांग की। अपने वादे को पूरा करने के लिए बलि ने माता लक्ष्मी की मांग को स्वीकार कर लिया। श्री कृष्ण और द्रौपदी की कहानी। Raksha Bandhan का मूल इतिहास पुरातन भारत में बसता है और यह कहानी महाभारत के एक अद्वितीय किस्से से जुड़ी है।
महाभारत के अनुसार एक बार सुदर्शन चक्र से चोट लग जाने पर कृष्ण जी की उंगली से खून निकलने लगा। इस बीच द्रौपदी जो पूरी घटना देख रही थी, उन्होंने खून को रोकने के लिए अपनी साड़ी का थोड़ा सा हिस्सा फाड़ा और प्रभु श्री कृष्ण की उंगली को उससे बांध दिया, जिससे खून रुक गया। इससे खुश होकर प्रभु श्री कृष्ण ने आवश्यकता पड़ने पर द्रौपदी की रक्षा करने का वचन दिया था। वहीं द्रौपदी के चीरहरण के दौरान जब द्रौपदी ने श्री कृष्ण को याद किया तो उन्होंने रक्षा करने का वचन निभाया और द्रौपदी के मान सम्मान को बचाया। माताएं एवं बहनों, आप सभी को हम बता दें कि एवं माता लक्ष्मी की, भगवान विष्णु की एवं समस्त देवी देवताओं की कृपा होती है एवं भगवान महादेव की आप पर कृपा होती है। अगर आप सभी को Mahayog TV चैनल की यह वीडियो पसंद आई है तो हर एक माता बहन तक इस वीडियो को अवश्य ही शेयर करें, जिससे कि भारत की हर कोनी कोनी में Mahayog TV चैनल की इस वीडियो का ज्ञानवर्धक जानकारी हर एक माता बहन को प्राप्त हो सके और वह इस वीडियो से लाभ ही लाभ उठा सके। इसलिए इस वीडियो को हो सके जितना आप शेयर करें, आप अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पर लगे, चाहे आप अपने व्हाट्सएप के ग्रुप में इस वीडियो को शेयर करें। आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है, इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जिससे कि हर एक माता बहन तक इस वीडियो को पहुंचाया जा सके और इन गलतियों को किसी भी माता बहन से यह गलतियां ना हो, क्योंकि ऐसा करने से आपके भाई का जीवन बर्बाद हो सकता है, आपके भाई को बहुत ही बुरी संकट में फंस सकते हैं। इसलिए हर एक माता बहन को इन गलतियों को नहीं करना चाहिए। माताएं एवं बहनों, आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि अभी तक आपने कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ना लिखा हो तो जरूर ही लिख दीजिए और हर एक माता बहन तक इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक को अवश्य ही कर दीजिए। धन्यवाद माताएं एवं पहले मिलते हैं, आपके लिए लाते हैं इतनी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद माताएं एवं बहनों। हर हर महादेव, जय माता लक्ष्मी, जय भगवान विष्णु।